नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुनीर शर्मा कभी कभी सबजी खाने का मन बिलकुल नहीं करता या कुछ चटपटा खानी के खिशा होती है तब ऐसे में क्या करें तो आईए मेरे किचन में बनाते हैं दही मिर्ची की आसान सी रेसेपी चटपटी है मज़ेदार है और सबसे खा मिर्ची जो तीखी नहीं होती है और इसके अंदर बीज भी कम होता है देखिए मैं इसको तोड़के बताता हूं आपको यह देखिए इसके अंदर बीज कम है मगर दही मिर्ची बनाने के लिए यह मिर्ची का प्रयोग आप कर सकते हैं दूसरी यह मिर्ची है जिसके अंदर वीज थोड़े ज़ादा होते हैं तो आप ये मीर्ची भी ले सकते हैं तो मैंने आपको दिखाने के लिए दोनों तरह की मिर्ची ली है और आईये अब इसे कट कर लें तो ये जो कम स्पाइसी मिर्ची है इसको मैं बीच में से कट कर रहा हूँ क्योंकि काफी बड़े बड़े पीस हैं और इसे देखे बीच में से एक चीरा ऐसे भी दे देंगे इसके पीछी की जो पूँच है जो टेल है उसे में रहने दूँगा आप चाहें तो इस छोटी वारी मिर्ची की टेल निकाल सकते हैं मैं आगे से इसको कट करके और इस तरह से इसमें चीरा लगा दूँगा तो देखे हमारी मिर्ची अच्छे से कट के तयार हो गई है तो मिर्चि के बाद अब बारी है दही की तो ये मैंने मिट्टी के बरतन में दही जमाया हुआ था। बिल्कुल फ्रेश दही है। दही बहुत जादा खटी नहीं लेंगे तो थोड़ी सी दही लेंगे। और इसके लाबा ये मैंने एक दस्ता लिया है, एक मसाला बना लेंगे, इसमें मैं डाल रहा हूँ सौफ, इस रेसिपी में सौफ का टेस्ट आएगा तो बहुत मज़ा आएगा, खाने में साथ में थोड़ी सी पीली सरसों, अगर आपके पास पीली सरसों ना हो, तो आप की सबजी हर तरह की रेसिपी लिए, थोड़ी सी कलोंजी भी डाल दीजिए तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, अब आएए इन सब को कूट के एक दरदरा सा मसाला बना लेंगे, इसे आप ज़्यादा क्वांटिटी में हो तो मिक्सर में भी पीश सकते हैं, मैं इसी दस हो जाए तो हमने जो मिर्चें दोनों तरह की काट के रखी थी, उसे इसमें डाल के हमें थोड़ी देर फ्राई कर लेना है, इस वक्त आज को हमें मीडियम रखना है, याद रखिए मिर्ची काट के आपने डाली इसलिए उड़ेगी नहीं, वरना कई बार मिर्ची उड़ती हैं, थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर, साथ में अमचूर पाउडर, अगर अमचूर पाउडर नहों तो आप नीबू का प्रयोग कर सकते हैं, चाट मसाला डाल सकते हैं, और ये जो हमने दस्ते में मसाला कूट के बनाया था, वो डाल देंगे, अच्छा भरके ड पक जाएं, और मिर्च भी इन मसालों के साथ, पानी के साथ थोड़ी सी पक जाएगी, तो अच्छे से इसे हम कर लेंगे, मिक्स धक के इसे डेड़ से दो मिनट तक पकने देंगे, तो ये देखे दोस्तों, पानी थोड़ा सा सूप गया है, मिर्ची भी अच्छे से पक है, वरना दही फट सकती है, तो दही को मिर्ची और मसालों के साथ बहुत अच्छे से मैंने फटा-फट मिक्स कर लिया है, और गैस को फिर से चालू कर लिया है, इस वक्त आज को कम रखना है, और एक हलका सा बॉयल आने तक इसे मिक्स करना है, तो इसे थोड़ी देर ढग और गैस को कर दीजे बंद, और गरमा गरम सर्व कीजिए, ये दही मिर्ची की क्विक रेसिपी, दोस्तों आप इसे सफर में भी लेके जा सकते हैं, टिफिन में दे सकते हैं, और बनाना कितना असान है, आपने देख लिया, रोटी पराठों के साथ, खाईए दाल चावल के कि अबा उनाで आ लिएे जाँ क्विक रेसा सकते हैं, और सकते हैं, आप ऑज कैससफ लिएको की विक का हम कितना असान हो जीजे येगर प्लववत लिएक, तग कि रिएर बवणासा रेकितना असान का हमें चुअचा पने। भाई टूसका तोसके येवाना मुत्री लिएकthe